जैसा कि आप जानते हैं, कल यानी बुधवार से चैत्र नवरात्रि शुरू हो रही है। चैत्र नवरात्रि के इन 9 दिनों में मां के अलग अलग रूपों की पूजा की जाएगी। वहीं बता दें कि मां का प्रथम रूप मां शैलपुत्री का है। नवरात्रि के पहले दिन मां के इसी रूप की पूजा की जाएगी। तो आइए आपको बताते हैं मां के इस रूप की विशेषता और मां शैलपुत्री का पूजन कैसे करें, मां को कौन सी चीज पसंद है और इनसे जुड़ी पौराणिक कथा क्या है। बता दें कि माँ का ये रूप बहुत ही शांतिप्रिय प्रतीत होता है। श्वेत वस्त्र धारण किए माँ शैलपुत्री के दाहिने हाथ में त्रिशूल है और बाएं हाथ में कमल शोभित है। उनके माथे पर चंद्रमा उनकी शोभा बढ़ा रहा है। संपूर्ण हिमालय पर विराजमान माँ नंदी बैल पर सवार हैं। माँ का यह रूप करुणा और स्नेह का प्रतीक है। शास्त्रों के अनुसार माँ शैलपुत्री का जन्म पर्वतराज हिमालय के घर में हुआ था। इसी के चलते इनका नाम शैलपुत्री पड़ा और घोर तपस्या करने वाली माँ शैलपुत्री सभी जीव जंतुओं की रक्षक मानी जाती हैं। वहीं माँ की पूजा के लिए सबसे पहले सुबह उठकर स्नान आदि करें और स्वच्छ कपड़े पहने। इसके बाद एक चौकी पर माँ दुर्गा की प्रतिमा रखें। इसके साथ ही आप कलश स्थापना और अखंड ज्योति भी जला सकते हैं और कलश स्थापना की पूरी विधि आप हमारे इससे पहले की वीडियो में भी देख सकते हैं। इसके अलावा आप माँ शैलपुत्री का ध्यान कर व्रत का संकल्प भी कर सकते हैं। और क्योंकि माँ शैलपुत्री को सफेद रंग बहुत पसंद है, इसलिए उन्हें सफेद वस्त्र और सफेद फूल चढ़ाएं। जहाँ तक संभव हो भोग के लिए सफेद मिठाई का ही उपयोग करें। इसके बाद माँ शैलपुत्री की कथा सुने। आप दुर्गा चालीसा का पाठ कर सकते हैं और फिर माँ की आरती करें। वहीं अगर माँ शैलपुत्री की कथा के बारे में बात करें तो राजा दक्ष द्वारा अपने निवास पर यज्ञ का आयोजन कर सभी देवी देवताओं को आमंत्रित किया गया, परंतु अपने अपमान का बदला लेने के लिए उनके द्वारा शिव जी को नहीं बुलाया गया। माता सती ने भगवान शिव से अपने पिता के घर यज्ञ में शामिल होने की इच्छा जाहिर की। सती के आग्रह पर भगवान शिव ने भी उन्हें जाने की अनुमति तो दे दी, लेकिन पिताजी के यहाँ पहुँचने पर पिता दक्ष ने भरी सभा में शिव जी के लिए अपशब्द कहे। इस स्थिति में माता सती निराश होकर यज्ञ की वेदी में कूद पड़ी। उन्होंने अपने प्राण त्याग दिए। इसके बाद अगले जन्म में माँ ने शैलराज हिमालय के घर जन्म लिया, जहाँ वह शैलपुत्री कहलाई। और अगर आप भी नवरात्रि से जुड़ी और भी जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारे चैनल का फेस्टिवल या navratrispecial प्लेलिस्ट जरूर देखें।
हमारी इस वीडियो पर आप भी अपनी राय हमें comment कर कर ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना न भूलें। और ऐसे ही देश और दुनिया से जुड़ी जानकारी जानने के लिए आज ही INN digital media को सब्सक्राइब जरूर कर लें।